द्ध कस्मीर फाइल्ज फिलम आने के बाद कस्मीरि पंदेतों पर हुए अत्य ratchet की फाइल्ज फिर खुल सकती हैं वकील और वशल एक्टिविस्ट विनीत जिंदन ने इसमामले में राश्टपती को पत्र लिक्खा है राश्टपती रामनात कोबिन को लखे पत्र में कस्मीर में हुए जेनोसाइट की फिर से जाच कराने के लिए SIT गठित करने की मांग की गई है जिंदल ने राश्टपती से अग्रह किया है कि SIT को अब तक डर्ज मामलों की पूरी जाच करनी चाहिए वकिल ने तरक दिया है कि अगा 33 साल पहले शेक विरोधी दगों से समंदित मामलों को फिर खोला जा सकता है और जाच की जखती है तो 27 साल पहले क्यों के कसमिरी पंडितों के मामलों को फिर खोला जाना चाहिए जिंदन ने पत्र में कहा कस्मेरी पंडित साजसों के सिकार हुए हैं ये लोग सारी रिक, धावनात्मक और मांसिक आघात से गुजरे हैं इसलिए कई सालों से बैं अपने आजिविगा के लिए संगहस्त करते रहे हैं तब कसमिरी पंडित अपने सिकाइद और बयान्दर्ज कराने के इस्तिती में नहीं थे और इसलिए बे नियाय से बंचत रहें ऐसे में किस्मीदी पंडितों को सरकार और सम्मंधित अधिकारियों दोरा नियाय का एक और मुका मिलना चाहिए